Hello friends, welcome to my channel study with Able Gaurav. आज हम बात करेंगे hematology लैब के जो Important Question है उसके बारे में। ये हमने कुछ छः क्वेश्चन नोट डाउन किए हुए हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं पेपर की दृष्टि से। तो सबसे पहले क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन हम देखेंगे कि जो पहला क्वेश्चन है वो है इंस्ट्रूमेंट ऑफ hematology लैब, मतलब कि जो जो इंस्ट्रूमेंट या हम यूँ कह सकते कि जो टूल्स या ग्लासवेयर जो जो यूज होते हैं वो hematology लैब में वो कौन-कौन से होते हैं। तो आइए हम इसका आंसर देखेंगे कि देखिए पहला जो क्वेश्चन था कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ hematology, इसमें हम देख रहे हैं कि कुछ ये इंस्ट्रूमेंट है। पहला क्या है, माइक्रोस्कोप, जो कि यूज होता है सी स्लाइड, मतलब स्लाइड को देखने के लिए। सेकंड बी स्लाइड यूज करते हैं, ये यूज होता है used to hold objects for examination. ये एग्जामिनेशन जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट को होल्ड करके एग्जामिनेशन के लिए हम स्लाइड को यूज करते हैं, ठीक है। सी ओवन, ओवन जो यूज होता है किस लिए, use to sterilize, drying and heating. Sterilize करने के लिए, ड्राइंग मतलब सुखाने के लिए, हीटिंग मतलब गर्म करने के लिए, ठीक। अब डी बात करेंगे वो है सेंट्रीफ्यूज मशीन। ये क्यों यूज होता है, ये होता है separate various components of a fluid. Fluid में जो, जो भी कंपोनेंट्स होते हैं उनको अलग करने के लिए सेंट्रीफ्यूज मशीन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे मिक्सर। जो मिक्सर होता है ये यूज किया जाता है homogenize sample prior to testing, मतलब कि इसका यूज करते हैं कि जो सैंपल है वो समरूप हो जाए सभी जगह से, यानी कि जो जैसे कि हम ई डी टी ए ब्लड में सैंपल जो लेते हैं उसके बाद उसको मिक्स करते हैं। मिक्स इसलिए करते हैं कि जो उसमें एंटीकोगुलेंट होता है वो सभी, सभी जो ब्लड में है सभी मतलब अच्छे तरह से क्या हो जाए, मिक्स हो जाए, ठीक। फिर नेक्स्ट है आपका प्लास्टिक ड्रॉपर। यह यूज करते हैं transfer amount of liquid solution, यानी कि जो, जो प्लास्टिक ड्रॉपर है ये लिक्विड या सोल्यूशन को का जो अमाउंट है, यानी कि कुछ भी, यानी कि एक एम एल, दो M L, point five M L, उसको ट्रांसफ़र करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका जी टेस्ट ट्यूब रैक। यह यूज किया जाता है होल्ड टेस्ट ट्यूब, तो टेस्ट ट्यूब को क्या करना है, होल्ड करने में, रखने में या पकड़ने में, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका एच बंसन बर्नर, ये यूज किया जाता है हीटिंग सोर्स, हीटिंग सोर्स के लिए यूज किया जाता है, यानी कि हम कुछ गर्म करना है, यानी कि जैसे मान लीजिए टेस्ट ट्यूब में आ, हमने कोई सैंपल ले लिया या यूरिन ले लिया मान लीजिए, उसको गर्म करना है तो बंसन बर्नर के द्वारा हम उसको गर्म करते हैं। फिर नेक्स्ट है आपका आई बीकर, जो बीकर यूज करते हैं हम लिक्विड को मेजर करने के लिए। कोनिकल फ्लास्क ये भी हम यूज करते हैं hold and measure chemical liquid sample, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे के पेट्री डिश। जो पेट्री डिश है इसका यूज करते हैं ग्रो कल्चर, कल्चर को ग्रो कराने में। एल जो है टर्निक्वेट, जो टर्निक्वेट है उसका यूज करते हैं control venous and arterial circulation, यानी कि हम इसका यूज करते हैं वेनस के कंट्रोल और आर्टेरियल सर्कुलेशन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे एम। एम में जो है क्या है, कैपिलरी ट्यूब्स, इसका हम यूज करते हैं क्लॉटिंग टाइम के लिए। जैसे कि हमने कब बीटी, जब बीटी सीटी करते हैं, बीटी का मतलब ब्लीडिंग टाइम, सीटी का मतलब क्लॉटिंग टाइम। तो बीटी यानी कि ब्लीडिंग टाइम तो हम जब फिंगर में प्रिक करते हैं, ठीक है, ये जब तक आपका ब्लीड होता रहा वो ब्लीडिंग टाइम हो गया। फिर जब हम कैप-, कैपिलरी में हम जो भर लेते हैं, जो कैपिलरी में क्लॉट जब तक नहीं होता, यानी कि जब लास्ट में जाके जब जिस टाइम क्लॉट हो जाता है वही इसका क्या हो जाता है, क्लॉटिंग टाइम हो जाता है। तो कैपिलरी में जो कैपिलरी का यूज होता है एक्चुअली किसके लिए, क्लॉटिंग टाइम के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे टेस्ट ट्यूब। जो टेस्ट ट्यूब है ये किस लिए यूज होता है, holds liquid for heating, transfer, transferring और अदर प्रोसीजर। जो टेस्ट ट्यूब है किसी सैंपल को रखने के लिए या हीट करने के लिए किसी सैंपल को, या किसी सैंपल को एक, एक स्थान से दूसरे, दूसरे स्थान पर ट्रांसफ़र करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। आपका लास्ट है सिरिंज, जो यूज किए जाते हैं ये किस लिए, इंजेक्ट और टेक आउट फ्लूइड। जो सिरिंज होता है यह यूज किया जाता है किस लिए, किसी भी फ्लूइड को इंजेक्ट या टेक आउट करने के लिए, ठीक है। तो ये कुछ इंस्ट्रूमेंट है, बाकी अभी बहुत सारे हैं लेकिन हमने यहाँ कुछ लिखा है, ठीक है। तो फ़िलहाल अगर आप पेपर में इतना ही लिख देंगे तो अच्छा है, ठीक है। बाकी आप एक्स्ट्रा भी पढ़ते हैं तो और सही है, ठीक। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे।
जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है लीशमैन स्टेनिंग। ठीक, लीशमैन स्टेनिंग इसके, इसका जो हमने वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पे डाल रखा है उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे इस वीडियो के, आप वहाँ जाइए और इसको देख लीजिए लीशमैन स्टेनिंग को। ठीक है, तो ये हम नहीं बता रहे हैं, इसका वीडियो आप देखिए, वहाँ पूरे अच्छे से बताया गया है कि जो लीशमैन है वो कैसे बनाया जाता है और उसका यूज कैसे किया जाता है। ठीक, फिर हम नेक्स्ट बढ़ेंगे आपका protein and sugar, protein and sugar test by urine. जो यूरिन के द्वारा जो प्रोटीन और शुगर कैसे किया जाता है, आइए देखते हैं कि protein and sugar test in urine, urine में प्रोटीन और शुगर का टेस्ट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टेस्ट फॉर प्रोटीन। प्रोटीन के लिए कैसे टेस्ट करते हैं, क्या करते हैं, क्या होता है। तो सबसे पहले बात करेंगे कि protein found in a very little quantity in a urine. जो प्रोटीन है वो बहुत थोड़ा सा पाया जाता है, लिटिल क्वांटिटी मतलब कि थोड़े से ही मात्रा में यूरिन में पाया जाता है। प्रोटीन जो है वो यूरिन में बहुत थोड़ी मात्रा में पाया जाता है। जैसे इसका नॉर्मल रेंज देखेंगे हम तो एडल्ट का जो हो जाएगा 10 ग्राम मिलीग्राम से लेकर 140 मिलीग्राम पर लीटर। वैसे अगर बच्चों में देखा जाए तो 10 मिलीग्राम से लेकर 100 मिलीग्राम पर लीटर। ठीक है, इसके तीन मेथड होते हैं। Three method are use to detect protein in urine. तीन मेथड होते हैं जो कि हम, जिसका उपयोग करके हम यूरिन में प्रोटीन को डिटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, पहला जो है हीट टेस्ट। हीट टेस्ट क्या होता है? Use a clean and dry test tube. एक क्लीन और ड्राई टेस्ट ट्यूब लेते हैं, उसको fill it two by third part, उसको दो से तीन यानी सॉरी दो तिहाई पार्ट यानी दो तिहाई भाग उसको हम भर लेते हैं। उस जो भी हम टेस्ट ट्यूब एक लेंगे उसको क्या करेंगे, टू बाई थर्ड पार्ट हम यूरिन से भर लेंगे। ठीक, भरने के बाद उसके बाद से सैंपल को हीट करेंगे। अपर पार्ट, अपर जो सैंपल का अपर, अपर पार्ट है उसको हम हीट करेंगे। ठीक है, हीट करने के बाद उसमें acetic acid one to two drop add solution जो क्या है ऐड करेंगे। उसके बाद से test tube and wait for result. जब हम ऐड कर लेंगे तो उसको हम क्या करेंगे, वेट करेंगे। अगर जैसे देखिए फिर से हम बता दे रहे हैं कि इसमें क्या करेंगे हीट टेस्ट में, सबसे पहले हम एक टेस्ट ट्यूब लेंगे, उसको हम two by third part urine से भर लेंगे। भरने के बाद उसके अपर पार्ट को गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद उसमें वन से टू ड्रॉप एसिटिक एसिड जो है सोल्यूशन उसको हम ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे रिजल्ट के लिए, यानी कितना वेट करेंगे, थ्री टू फाइव मिनट। उसके बाद हम रिजल्ट के लिए वेट करेंगे। अगर उसमें क्या हो, टर्बिडिटी दिखाई दे यानी कि धुंधलापन, तो वो उसको हम बोलेंगे क्या है ये, ट्रेस। ठीक, अगर इसमें रिंग बन रहा हो, ठीक, तो उसमें वाइट कलर का अगर रिंग बन रहा हो तो इसको हम बोलेंगे वन प्लस। ठीक, अगर वाइट कलर का रिंग बने और उसमें क्या नीचे नीचे थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी धारियाँ दिखाई दें लटकते हुए, तो उसको हम बोलेंगे टू प्लस। फिर अगर उसमें वाइट कलर का रिंग बन रहा हो और धारियाँ जो है क्या बहुत लंबी लंबी हो, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा थ्री प्लस। अगर उसमें रिंग बना हो, धारियाँ बहुत लंबी लंबी हो, टूट टूट के नीचे भी कुछ नीचे भी प्रोटीन इकट्ठा हुए हो वाइट कलर के, तो क्या हो जाएंगे वो फोर प्लस। ठीक है, ये आपका रिजल्ट हो जाएगा। ठीक, ये तो आ गया, हो गया आपका हीट टेस्ट। अब हम बात करेंगे रीएजेंट स्ट्रिप टेस्ट के बारे में। तो रीएजेंट स्ट्रिप टेस्ट कुछ नहीं होता है, बहुत सिंपल होता है। इसमें क्या होता है कि जो स्ट्रिप होता है इसको हम यूरिन में डुबो के और जो, जो इसका जो मैच स्केल होता है उसे मैच कराते हैं। उसके बाद से जितनी वैल्यू होती है उसको हम वैल्यू दे देते हैं। उससे पता चलता है कि जो हमारा प्रोटीन है वो हमारे शरीर में यानी कि हमारे यूरिन में कितना है। ठीक है, फिर जो नेक्स्ट है आपका सल्फोसैलिसिलिक एसिड टेस्ट। इसमें क्या करते हैं कि एक क्लीन टेस्ट, एक क्लीन टेस्ट ट्यूब, ठीक है, एक क्लीन टेस्ट ट्यूब यूज करते हैं जिसमें हम इक्वल, इक्वल क्वांटिटी में यूरिन और सल्फोसैलिसिलिक एसिड मिक्स करते हैं। यानी कि मान लो कि एक टेस्ट ट्यूब लिया, इसमें हम पाँच एम एल यूरिन ऐड किए, ठीक, तो पाँच एम एल हम सल्फोसैलिसिलिक एसिड भी क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ये टोटल सोल्यूशन कितना हो गया आपका, दस एम एल। ठीक है, तो पाँच एम एल यूरिन और पाँच एम एल सल्फोसैलिसिलिक एसिड, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो ये टेस्ट है इसमें हम इक्वल अमाउंट में यूरिन और जो सोल्यूशन है, जो रिएजेंट है, उसको हम इक्वल अमाउंट में लेते हैं। ठीक, अगर इक्वल अमाउंट में लेने के बाद हम ले लेंगे, उसके बाद इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ी देर बाद यानी कि टू से थ्री मिनट के बाद अगर इसमें टर्बिटी, टर्बिटी अगर दिखाई दे तो ये क्या हो जाएगा, इसमें प्रोटीन क्या है, प्रेजेंट है।
ठीक, तो ये आपका हो गया प्रोटीन का। अब हम बात करेंगे शुगर का, कि जो शुगर टेस्ट है वो कैसे करते हैं। तो शुगर टेस्ट के लिए हम यूज करते हैं बेनेडिक्ट सोल्यूशन, यानी कि जो बेनेडिक्ट टेस्ट फॉर शुगर, जो बेनेडिक्ट सोल्यूशन है उसका यूज करते हैं। इस, इसमें क्या होता है, इसमें जो इन दिस मेथड, इस मेथड में reducing sugar react with copper sulphate, जो रिड्यूसिंग यानी कि जो शुगर है वो रिएक्ट करता है कॉपर सल्फेट के साथ और रिड्यूस करता है क्यूप्राइट्स क्यूप्रिक आयन को, क्यूप्रिक आयन को क्यूप्रस ऑक्साइड से, ठीक, और चेंज कर, और उसका क्या कलर का क्या करता है, ब्लू से green, yellow and red change कर देता है, ठीक है। यानी कि जो बेनेडिक्ट सोल्यूशन है, बेनेडिक्ट सोल्यूशन का जो कलर होता है ब्लू होता है। फिर जब हम इसको यूरिन के साथ रिएक्ट कराते हैं तो ये ब्लू कलर से चेंज होके ग्रीन, येलो या रेड चेंज होके अपना रिजल्ट देता है, depend on amount of reducing substance, ठीक। यानी कि जितना जो शुगर है जितना ज़्यादा प्रेजेंट होता है उस हिसाब से ये अपना कलर देता है, ठीक है। तो इसका जो मेथड है उसका मेथड के लिए हम देखेंगे कि use a clean and dry test tube. इसमें हम एक क्लीन और ड्राई टेस्ट ट्यूब लेंगे, इसको हम पाँच एम एल इसमें बेनेडिक्ट रिएजेंट भरेंगे। फिर उसको क्या करेंगे, हम रिएजेंट भरेंगे पाँच एम एल और वन से two drop point five M L, यानी कि वन से टू ड्रॉप यूरिन ऐड करेंगे, उसको फिर हम बॉयल करेंगे, ठीक है। यानी कि यूरिन को हीट करेंगे। हीट करने के बाद अगर कितने कितने देर तक हीट करेंगे, पाँच मिनट तक। फिर पाँच मिनट के बाद हीट करने के बाद जो कलर आएगा उस कलर के हिसाब से हम उसका रिजल्ट रिजल्ट क्या करेंगे, नोट डाउन करेंगे या हम उसका रिजल्ट बताएंगे। जैसे कि हम देख रहे हैं कि नीचे जो है अगर कलर चेंज नहीं हो रहा है, अगर ब्लू ही रहेगा तो वो क्या हो जाएगा, उसे हम बोलेंगे कि इस जो यूरिन है उस यूरिन में शुगर क्या है, नील है। बट अगर ग्रीन कलर आ जाए तो वो उसमें क्या हो जाएगा, शुगर वन प्लस हो जाएगा। अगर येलो कलर आ जाए तो उसमें टू प्लस हो जाएगा। अगर ऑरेंज कलर आ जाए तो उसमें थ्री प्लस हो जाएगा। अगर ब्रिक रेड कलर का आ जाए तो जो शुगर की उपस्थिति है उसमें क्या हो जाएगी, फोर प्लस हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो हो गया आपका जो शुगर का बेनेडिक्ट सोल्यूशन द्वारा जो टेस्ट हो गया, ठीक है। इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट आपका जो है bone marrow needle. Bone marrow जो नीडल है इसका हम यूज करते हैं बोन मैरो के लिए, ठीक है। जो बोन मैरो नीडल है इसका यूज हम बोन मैरो के लिए करते हैं। इसमें तीन तरह के नीडल होते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं, सलाह नीडल, जमसीदी नीडल और कलीमा नीडल। इन तीनों नीडल का यूज हम बोन मैरो बायोप्सी के लिए करते हैं, ठीक है। तो इसका, इसके बारे में ज़्यादा कुछ तो नहीं आएगा, स्पॉटिंग के लिए रखा जाता है इसका। इसको हम पूछा जाता है कि कौन कौन से नीडल हैं और उस देख के उसका नाम लिखना होता है। तो आप अच्छे तरह से देख लीजिए कि जो नीडल है कौन सी नीडल कैसी है, ठीक है। ठीक, नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एस्टिमेशन ऑफ एच बी। आपका ये फोर्थ भी हो गया। फिफ्थ आपका है एस्टिमेशन ऑफ एच बी, जो हीमोग्लोबिन का एस्टिमेशन, ये क्वेश्चन आता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके इंट्रोडक्शन की। तो इंट्रोडक्शन में है कि a haemoglobin test measure the haemoglobin level in blood. जो हीमोग्लोबिन टेस्ट जो होता है वो क्या करता है, ब्लड के, ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को मेजर करता है। Haemoglobin is the main component of RBC. जो आरबीसी का मेन कंपोनेंट है क्या है, वो हीमोग्लोबिन है। It is the transportation of oxygen and carbon dioxide. और यह ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का क्या है, ट्रांसपोर्टेशन भी है, मतलब कि ट्रांसपोर्ट करने का कार्य करता है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का। अगर हम इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर में हो जाएगा कि हीमोग्लोबिन जो है हीम प्लस ग्लोबिन, ठीक है, हीम प्लस ग्लोबिन, ग्लोबिन से बना होता है। हीम के दो पार्ट होते हैं, आयरन और पोरफायरिन रिंग होता है, ठीक है। आयरन और प्लस पोरफायरिन रिंग बना के हीम बनाते हैं और हीम और ग्लोबिन मिला के हीमोग्लोबिन बनाते हैं, ठीक है। इसका टेस्ट का पर्पज क्या होता है या टेस्ट क्यों किया जाता है, टू स्क्रीन आउट एनीमिया, यानी कि एनीमिया को स्क्रीन आउट करने के लिए और उसके सिविरिटी यानी कि उसका जो स्टेज है देखने के लिए कि वो किस स्टेज पे है एनीमिया, ठीक है, माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है, उसके लिए हम इसका यूज करते हैं, पर्पज है इसका जो टेस्ट करने का। फिर नेक्स्ट है आपका to monitor response to therapy for anaemia. अगर किसी को एनीमिया हुआ है, अगर उसको थेरेपी दी जा रही है एनीमिया की, तो उसका रिस्पॉन्स जानने के लिए कि अब तक कितना बढ़ा, मतलब कि कितना जो एनीमिया वो, वो रिकवर हुआ, इसके लिए हम ये टेस्ट करते हैं। फिर नेक्स्ट है टू इवेल्युएट पॉलीसाइथेमिया, पॉलीसाइथेमिया को इवेल्युएट करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आपका estimation of red cell indices, red, red cell के इंडाइस करने के लिए।
ठीक, फिर नेक्स्ट हो गया for selection of blood donors, blood donor को सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है। जब अगर आप ब्लड बैंक में जाएंगे ब्लड डोनेट करने तो पहले आपका वहाँ हीमोग्लोबिन चेक किया जाएगा, ठीक है। अगर आपका ट्वेल्व है या ट्वेल्व से ऊपर है तभी क्या किया जाता है, ब्लड आपका लिया जाता है वहाँ, या आप डोनेट कर सकते हैं, ठीक। अगर इससे कम है तो डोनेट नहीं किया जाता है, ठीक। तो ये तो हो गया आपका जो पर्पज हो गया टेस्ट करने के लिए। फिर हम बात करेंगे इसके मेथड के बारे में कि कौन कौन से मेथड होते हैं एस्टिमेशन, हीमोग्लोबिन के एस्टिमेशन के लिए। तो यहाँ पे कुछ पांच मेथड होते हैं, ठीक है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि फर्स्ट मेथड है जो है साइलिस और एसिड हिमेटिन मेथड, सेकंड है आपका cyan meth haemoglobin method, third है आपका ऑक्सी हेमोग्लोबिन मेथड, फोर्थ है आपका स्पेसिफिक ग्रेविटी मेथड और फिफ्थ है आपका गैसोमेट्रिक मेथड। तो फिलहाल यहाँ मैं इन चारों को छोड़ के पहला बताऊंगा साइलिस मेथड, because ये जो होता है ये यहाँ लैब में मैनुअली कराया भी जाता है, ठीक, और ये एग्जाम में अगर आता है तो इसी को आपको लिखना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो साइलिस मेथड है, it is a commonly used method, यह जो है कॉमनली यूज किया जाता है हर जगह, ठीक है। It is also known as acid hematin method, इसको हम एसिड, एसिड हिमेटिन मेथड के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं। इसका जो प्रिंसिपल है कि this method based on acid hematin reaction. इसका जो प्रिंसिपल क्या है कि ये जो हीमोग्लोबिन जब एच सी एल के साथ मिलता है, यानी कि यूँ कहें कि जब हम हीमोग्लोबिन को एच सी एल के साथ मिलाते हैं तो ब्राउन कलर यानी कि डार्क ब्राउन कलर देता है, जो कि एसिड हिमेटिक रिएक्शन कहलाता है, ठीक है। फिर हम इसके आगे नेक्स्ट बात करेंगे कि जो इसमें हम क्या क्या यूज करते हैं रिएजेंट या इक्विपमेंट इसको टेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले कि देखेंगे कि यूज करते हैं N by ten hydrochloric acid, ठीक है। फिर नेक्स्ट है जो आपका यूज करते हैं वो है डिस्टिल वाटर। फिर नेक्स्ट है आपका साइलिस हीमोग्लोबिन मीटर, फिर नेक्स्ट है आपका साइलिस पिपेट, फिर ड्रॉपिंग पिपेट, ठीक है। फिर जो ब्लड सैंपल है इसके लिए, इस टेस्ट के लिए वो ब्लड सैंपल कैसा होना चाहिए, तो वो जो obtain E D T A anticoagulated venous blood, ठीक है। तो हम कौन सा ब्लड यहाँ यूज करेंगे, ई डी टी ए वाले, यानी कि वो ब्लड हम इसके लिए यूज करेंगे जो कि E D T A blood, E D T A vial में रखा हो, ठीक।
इसका प्रोसीजर क्या है, तो सबसे पहले हम ऐड वन परसेंट यानी कि N by ten H C L haemo hemometer tubes up to two mark, यानी कि जो ये मान लीजिए कि आपका हीमोमीटर या एच बी पिपेट, या एच बी पिपेट भी बोलते हैं या हीमोमीटर भी बोलते हैं इसे, हीमोमीटर ट्यूब्स, ठीक है, या एच बी पिपेट कह सकते हैं। एच बी पिपेट यानी कि हीमोग्लोबिन पिपेट। तो इसमें हम टू मार्क यानी कैसे शुरू होता है, two four six eight ten twelve fourteen और ये हो गया सिक्सटीन मान लीजिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अप टू टू मार्क तक हम भर लेंगे एच सी एल, ठीक। उसके बाद से take blood sample in Sahlis H B pipette up to twenty micro twenty microlitre, sorry जो ये जो एच बी ट्यूब है, सॉरी इसको एच बी ट्यूब बोलते हैं, एच बी ट्यूब या हीमोमीटर ट्यूब्स, ठीक है। फिर हम उसके बाद से जो ब्लड लेंगे ई डी टी ए से, वो एच बी पिपेट में, जो एच बी पिपेट होता है वो होता है होता है ट्वेंटी माइक्रोलीटर, ठीक। तो उसके बाद से हम क्या करेंगे, पहले तो मान लीजिए कि हमने दो मार्क तक N by ten H C L add कर लिया। उसके बाद से हम twenty micro litre blood H B pipette से लेंगे ई डी टी ए वायल से। उसके बाद से हम इसमें क्या करेंगे, मिक्स कर देंगे। Mix the blood sample to acid solution, जो एसिड सोल्यूशन है इसमें हम क्या करेंगे, मिक्स कर देंगे। और place the hemometer tube in stand for ten minutes to react blood and H C L solution. उसके बाद से इस एच बी ट्यूब को हम दस मिनट के लिए रख देंगे, क्योंकि इसमें क्या हो, जो रिएक्शन हो, कैसा रिएक्शन, हिमेटिन रिएक्शन, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि during reaction H C L lysis red cell and released H B and from dark brown coloured acid hematin. वो क्या करता है कि लाइसिस कर देता है रेड सेल को, और उसमें क्या करता है, रिलीज रिलीज करता है। जब जो आरबीसी है वो क्या होगी, फट जाएगी, जिसके कारण उसमें जो भरी हुई आरबीसी, अरे सॉरी भरी हुई जो हीमोग्लोबिन है आरबीसी के अंदर, वो बाहर आ जाएगी, जिसके कारण जो वो कलर है वो डार्क ब्राउन कलर का हो जाएगा। इसी को हम क्या बोलेंगे, एसिड हिमेटिन रिएक्शन, ठीक है। फिर इतना होने के बाद हम आगे क्या करेंगे कि add distil water, Drop by drop using pipette until the solution match with the dark brown glass standard comparable tube. जो हम देखेंगे कि एक ऐसा में हमारे पास box H B colouring box, यहाँ इधर इधर कलर होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ट्यूब लगाते हैं और इसका और इसका कलर इससे हम मैच करते हैं, ठीक। तो हम अगर कलर मैच नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे, इसमें ड्रॉप बाय ड्रॉप ऐड करेंगे, ड्रॉप टू ड्रॉप ऐड करेंगे डिस्टिल वाटर, ठीक है। जब तक, जब तक क्या होगा, इन दोनों से क्या हो, मैच ना हो। जब मैच हो तो हम छोड़ देंगे कि हाँ जब मैच हो गया तो हमने डिस्टिल वाटर क्या ऐड करना छोड़ देंगे। उसके बाद से हम इस पर जो मार्किंग है, जहाँ तक सोल्यूशन भरा होगा उस मार्किंग को हम नोट डाउन करेंगे और वही क्या हो जाएगा, हमारा एच बी हो जाएगा। तो उसको हम क्या बोलेंगे कि जो एच बी है इतने ग्राम पर डेसीलीटर है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि दस आया तो उसका जो एच बी हो जाएगा दस ग्राम पर डेसीलीटर, ठीक। अगर हम बात करेंगे इसका जो इस साइलिज मेथड जो है इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज की, तो जो इसका एडवांटेज है कि ये बहुत ही सस्ता है, ठीक है, इनएक्सपेंसिव है, इजी टू परफॉर्म है, ठीक, क्विक रिस्पॉन्स है। लेकिन इसके डिसएडवांटेज भी अगर देखें तो लेस एक्यूरेट, यानी कि हम कंफर्म नहीं कर सकते, इसमें क्या है, एक्यूरेसी नहीं है, ठीक है। मान लीजिए अगर हम कर रहे हैं तो हमसे क्या होगा, मान लीजिए दस आ गया, कोई और कर रहा है उसे ग्यारह आ सकता है, तो क्या है, एक्यूरेसी नहीं है इसमें, थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा, ठीक। फिर हम नेक्स्ट बात करेंगे acid hematin solution is a not stable. इसमें क्या हो, एसिड जो हिमेटिन सोल्यूशन होता है वो स्टेबल नहीं होता है, ठीक। एक घंटे तक क्या, अगर हम उसको एक घंटे तक रख दें तो एक घंटे तक उसमें एसिड रिएक्शन जो हिमेटिन रिएक्शन है वो होता रहेगा, ठीक है। जबकि हम यार कितने देर तक रखते हैं, पाँच से दस मिनट के लिए, ठीक। फिर नेक्स्ट जो है source of light will influence the comparison of colour, यानी कि सोर्स ऑफ लाइट पे भी डिपेंड करता है, जो सोर्स ऑफ लाइट है उस पर डिपेंड करता है। अगर सोर्स ऑफ लाइट ज़्यादा हो तो आपको जो कलर मैचिंग करने में क्या होगा, ज़्यादा मतलब पहले ही मैच कर लेंगे। अगर कम कम अगर लाइट कम है तो आपको क्या होगा कि दिखाई ही नहीं देगा, आपको लगेगा कि नहीं थोड़ा सा और मिला लें, अच्छे से क्या होगा मैच नहीं कर पाएंगे। तो अब इसमें क्या होता है, सोर्स ऑफ लाइट की वजह से भी दिक्कत होता है। ये इसके कुछ डिसएडवांटेज हो गए, ठीक। ये तो हो गया आपका हेमेटिन सॉरी जो estimation of H B. Next है आपका ई एस आर। जो ई एस आर है इसको भी हमने क्या किया है, पूरे अच्छे से इसके बारे में हमने बताया है कि जो ESR जो ट्यूब होता है ये ये दो तरह का होता है, एक विंट्रोब, एक वेस्टर, एक वेस्टर्न ग्रीन, ठीक है, एक वेस्टर्न ग्रीन होता है, एक विंट्रोब होता है, ठीक। जब आप हम इसका भी जो वीडियो का लिंक है डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, इसको भी आप जाके अच्छे तरह से देख लीजिएगा, इसका नोट्स इसके वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। तो Friends जो आज का जो वीडियो था वो बस यहीं तक था। फिर हम नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे जो है नेक्स्ट लाइव के क्वेश्चन लेके, जो Important Question है पेपर के लिए। तब तक के लिए thanks.